Hey friends, welcome to Desi-Flavour. मैं हूं आपकी होस्ट मुनमुन और आज मैं एज़ ऑलवेज़ आई हूं फिर से एक न्यू और इजी रेसिपी के साथ। आपने रेसिपी को देखकर गेस कर ही लिया होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सोयाबीन की। तो हम बनाने वाले हैं सोयाबीन की रेसिपी, वो भी एकदम फटाफट और बिना प्याज और लहसुन के। ये सोयाबीन की रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर रेडी होती है। तो चलिए बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं सोया आलू की सब्ज़ी बनाना। ये देखिए, यहाँ पे मैंने सोयाबीन को 10 से 15 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो कर रखा था। ये अच्छे से फूल गए हैं, पानी सोख कर लिया है। तो अब हम इसमें से सारा पानी निकाल देंगे। इस तरह से हल्के हाथों से हम प्रेस करेंगे और पानी निकल जाएगा। ये देखिए, सारा पानी निकल चुका है। सोयाबीन में हाई मात्रा में प्रोटीन्स होता है और इसमें जो प्रोटीन होता है वो एग, मिल्क और नॉनवेज से भी ज़्यादा होता है। वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, सोयाबीन सभी को खाना चाहिए। इससे प्रोटीन की कमी नहीं होगी बॉडी में। प्रोटीन्स के साथ साथ सोयाबीन में vitamin B complex, vitamin E, minerals और एमिनो एसिड भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सारे जो सोयाबीन था उसमें से पानी एक्सट्रैक्ट कर लिया है और इसको मैंने अलग से एक बर्तन में रख दिया है। ये देखिए, आगे का प्रोसेस करते हैं। ग्रेवी के लिए हमने लिया है तीन टमाटर, थोड़ा सा अदरक और दो हरी मिर्च। आप अगर प्याज का यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर प्याज भी इंक्लूड कर सकते हैं। तीन से चार आलू लिए जिनको बड़े टुकड़ों में कट करके बॉईल कर लिया है। हाफ बॉईल किया है, फुल बॉईल नहीं है। आलू को हम पानी से निकाल कर साइड में रख लेंगे। यहाँ पर मैंने टमाटर, अदरक और हरी मिर्च को रफली कट कर लिया है और इसको अब हम मिक्सर जार में डालेंगे। सभी को हम साथ में डाल देंगे। अगर आप प्याज का यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर प्याज और लहसुन भी एक साथ डालकर आप पेस्ट बना सकते हैं, बट क्योंकि हम विदाउट अनियन गार्लिक बना रहे हैं तो हमने अनियन और गार्लिक को अवॉइड किया है। तो इसको हम पेस्ट बना लेंगे, बिना पानी के पेस्ट बनाना है। देखिए
इसका कलर और टेक्सचर, एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है हमने। आगे का प्रोसेस करते हैं। अब हम करेंगे कुकिंग, जिसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम की है और इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा ऑयल। दो से तीन चम्मच ऑयल के हमने यूज़ किए है। ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे न्यूट्रेला, जो हमने बॉयल करके इसका पानी निकाल कर रखा था उसको ऐड किया है और इसको एक दो मिनट के लिए इस तरह से स्टर करते हुए फ्राई करेंगे। न्यूट्रेला या सोयाबीन आप में से किसे पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मुझे बहुत पसंद है, मेरे को तो फ्राई वाले न्यूट्रेला भी मिल जाए तो मैं खा लेती हूँ। ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, और बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे सॉल्ट का, बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सॉल्ट डालकर हम इसको मिक्स कर रहे हैं और मिक्स करके हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। हमें न्यूट्रेला को अच्छे से फ्राई करके ही कुक करना चाहिए। फ्राई करके कुक करेंगे तो सब्ज़ी का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है। कई लोग जो होते हैं वो जो न्यूट्रेला को बिना फ्राई करके एज it is सब्ज़ी में डालते हैं, उससे अलग टेस्ट आता है। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे हमने न्यूट्रेला को फ्राई कर लिया है। अब इसको हम निकाल कर अलग साइड में रख रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पे सारे न्यूट्रेला हमने निकाल दिए और अब हम आगे का स्टेप करेंगे। सेम पैन में मैं थोड़ा सा ऑयल और डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा ऑयल फिर से नहीं डालेंगे, दो से तीन चम्मच हम ऑयल का डाल रहे हैं। तेल को फिर से अच्छे से गर्म करेंगे और इस तेल में हम हम आलू फ्राई करेंगे। जिस तरह से हमने न्यूट्रेला फ्राई कर लिया है, उसी तरह से हम आलू फ्राई करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें ऐड किया है आलू। साथ में हम थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देंगे, बहुत ज़्यादा सॉल्ट ऐड नहीं करेंगे। और आलू को अब हम हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे क्योंकि आलू ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट कुक था, बॉयल कर लिया था। ये देखिए आलू को हमने थोड़ा सा सौटे कर लिया है और इस स्टेज पर आलू को ऑयल में से निकाल कर हम रख देंगे न्यूट्रेला के साथ, जिसको हमने फ्राई कर लिया था। सेम उसी बर्तन में हम रख रहे हैं, आप चाहे तो अलग रख लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने आलू और न्यूट्रेला को अलग अलग फ्राई कर लिया है और थोड़ा सा नमक डाल के फ्राई किया है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया है, गोल्डन ब्राउन थोड़ा सा हल्का हुआ है और हमने इसको कढ़ाई से निकाल कर अलग रख लिया है। इस तरह से आप आलू सोयाबीन की सब्ज़ी बनाएंगे तो वो बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। चलिए फ्रेंड्स आगे का स्टेप करते हैं। सेम कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल और ऐड किया है। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप चाहे तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ऑयल गर्म होने के बाद मैंने जीरा डाला है और उसके बाद जो मैंने अदरक टमाटर का पेस्ट बनाया था वो डालेंगे।
मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी ऐड किया और अच्छे से क्लीन करते हुए सारा पेस्ट यूज़ कर लिया।
अब आता है मेन पार्ट और इसमें जो है मसाले को अच्छे से कुक करना है। मसाला जितने अच्छे से कुक होगा सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। और ये देखिए मसाला जो है थोड़ा थोड़ा इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो चुका है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से सूखे मसाले। सबसे पहले मैं यहाँ पे सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ, ज़्यादा सॉल्ट यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने आलू और सोयाबीन में ऑलरेडी सॉल्ट यूज़ कर रखा है। ऐड कर रही हूँ थोड़ा धनिया पाउडर। सॉल्ट का बैलेंस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कीजिएगा। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा Kashmiri red chilli for colour. आप यहाँ पे कश्मीरी रेड चिली के साथ दूसरी वाली मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद है। ऐड किया थोड़ा सा जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर। सभी ड्राई मसालों को डालने के बाद अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे और सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से कुक करेंगे। हमें मसाले को तब तक कुक करना है जब तक कि इसमें ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट ना हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक स्पून बेसन और बेसन डालने से सब्ज़ी का टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। आपने अगर कभी ट्राई नहीं किया तो इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। साथ में सब्ज़ी की जो थिकनेस होती है वो थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। यहाँ पे देखिए मैंने बेसन ऐड कर दिया है और क्योंकि हमने बेसन ऐड किया है तो मसाला जो है वो अब जल्दी से कुक हो जाएगा और थिक हो जाएगा। अब हमें मसाले को कंटिन्यूसली थोड़ा चलाते रहना है, अदरवाइज़ बेसन की वजह से नीचे से स्टिकी होने का थोड़ा चांसेस हो जाता है।
तो देखिए यहाँ पे मैं थोड़ी थोड़ी देर में इसको जो मसाला है उसको मैं थोड़ा चला ले रही हूँ
कि मसाला नीचे से जल ना जाए। और कुछ देर बाद आप देख सकते हैं मसाला रेडी है और इसमें ऑयल सेपरेट हो चुका है ऊपर और साइड में आप देख सकते हैं। तो एक बार हम इसको और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, हमने जो न्यूट्रेला और आलू को फ्राई करके रखा था उनको हम इस मसाले में ऐड कर देंगे। आलू सोयाबीन को मसालों में अच्छे से मिक्स करते हुए दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इससे जो मसालों का फ्लेवर है वो आलू और सोयाबीन के अंदर तक चला जाएगा अच्छे से। आपको अगर आलू सोयाबीन की ड्राई सब्ज़ी खानी है और आप पानी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ी देर के लिए और कुक कर लीजिए और ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाएगा ड्राई aalu soyabean ki sabji. बट मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करने से पहले दो चीज़ें और ऐड करनी है। सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाला और साथ में ही मैं यहाँ पे डालूँगी कसूरी मेथी। इन दोनों से सब्ज़ी का फ्लेवर और ज़्यादा टेस्टी और इन्हेंस हो जाएगा। तो इन दोनों को डालकर मैं एक मिनट के लिए और चला लूँगी। और देखिए ये ड्राई aalu soyabean ki sabji बनकर रेडी है। आप इसको अब सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये एज it is कितना टेस्टी और टेम्पटिंग लग रहा है। ये देखिए बिल्कुल बनकर तैयार है। बट मेरे को पानी ऐड करना है तो अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। तो मैं यहाँ पे वार्म वाटर का यूज़ कर रही हूँ। आप भी ट्राई कीजिएगा कि गर्म पानी यूज़ करें, उससे सब्ज़ी का कलर और टेस्ट दोनों बरकरार रहता है। मैंने यहाँ पे almost one glass warm water का यूज़ किया है और पानी की कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हैं, ज़्यादा या कम ग्रेवी जैसा भी आपको पसंद है वैसा आप ग्रेवी के लिए पानी यूज़ कीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर दिए है। अब हम इसको कवर करके कुछ देर के लिए पकाएंगे जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए। कुछ देर बाद हम चेक करते हैं और ये देखिए अच्छे से बॉयल आ चुका है। सब्ज़ी ऑलरेडी बनकर तैयार थी, बस एक बॉयल आने की देरी थी और यहाँ पे बॉयल भी आ चुकी है। तो ये देखिए सब्ज़ी जो है बनकर रेडी है। कितनी थिक सी ग्रेवी बनी है, वो भी विदाउट अनियन। और ये देखिए ये देखने में कितना टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है। और यकीन मानिए ये इस खाने में भी बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनकर रेडी होता है। कुकिंग फिनिश करेंगे चॉप्ड धनिया पत्ता डालकर। आपको पसंद है तो आप यूज़ कीजिए और अगर नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। मुझे बहुत पसंद है तो मैं हर चीज़ में धनिया पत्ता ज़रूर यूज़ करती हूँ। तो इसको मैं मिक्स कर देती हूँ और ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं इसका कलर और टेक्सचर। सब्ज़ी को मैं सर्व कर देती हूँ और ये देखिए बिना गार्लिक और अनियन के सब्ज़ी कितनी टेस्टी और डिलीशियस बनकर रेडी हुई है।
इस सब्ज़ी को आप रोटी, पराठा, राइस जो भी आपको पसंद है उसके साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा बिना गार्लिक और अनियन के सब्ज़ी भी बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो सकती है और ये दिखने में ही कितना टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है। आप भी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी बनकर कैसे तैयार हुई है।
तो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी ये इजी और सिंपल रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। चैनल पर आप अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.